Welcome to my channel Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, छोटे से लेकर बड़े तक हम सभी अपने बालों के झड़ने से परेशान हैं। बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, बाल उम्र से पहले सफ़ेद होने लगे हैं, बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, या फिर डैंड्रफ की समस्या है, या फिर दो मुँहे बाल की समस्या हो। चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, सभी लोग इस परेशानी से जूझ रहे हैं। इन्हीं समस्याओं का समाधान लेकर आई हूँ इस वीडियो में। आजकल तो बहुत कम उम्र में ही बाल सफ़ेद होने लगे हैं, गंजेपन की समस्या आने लगी है। तो इस रेमेडी में बालों से जुड़ी हुई सारी समस्याएं दूर होंगी, क्योंकि यहाँ पर हम इस्तेमाल करने वाले हैं Aloevera जेल का। Aloevera के पौधे से, Aloevera की पत्ती से हम जेल निकालेंगे और फिर हम इसका इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, प्रकृति का एक वरदान है Aloevera, एक औषधि है, एक मेडिसिनल प्लांट है Aloevera. इसे ही धृत कुमारी कहा जाता है, ग्वार पाठा भी कहा जाता है। आप देख सकते हैं गमले का साइज बहुत छोटा सा गमला है, कम से कम 40 से 50 Aloevera की पत्तियां इसमें लगी हैं। और जब भी मुझे ज़रूरत होती है मैं कम से कम 10 से 12 इसकी छोटी-छोटी पत्तियों को काटती हूँ। बहुत बड़े वाले साइज़ का पत्ता ना ले दोस्तों, जो छोटी पत्तियाँ होती हैं इनमें पोषक तत्व भी ज़्यादा होते हैं और जेल की क्वांटिटी भी ज़्यादा होती है। तो घर पर Aloevera का पौधा ज़रूर लगाएं। कैसे लगाना है इसके मैंने बहुत से वीडियो अपने चैनल पर शेयर किए हैं। बहुत ही तेज़ी से इसकी ग्रोथ होती है। 8 से 10 Aloevera की पत्ती मैंने काट ली है, उसके बाद भी आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा घना है ये Aloevera का पौधा। तो बहुत बढ़िया ये मेडिसिनल प्लांट है। तो सबसे पहले इन पत्तियों को पानी से धो लें, थोड़ी देर इसे हम इस तरह से खड़ा करके रख देंगे। और यहाँ पर धोने के बाद मैंने Aloevera की पत्तियों को, अब आपको क्या करना है, इसके जो एजेस होते हैं एजेस को ज़रूर निकालें दोस्तों, क्योंकि इसके जो एजेस होते हैं और इसे थोड़ी देर खड़ा करके ज़रूर रखें। येलो कलर, कलर का एक टॉक्सिक चीज़ निकलता है जो कि बहुत नुकसान करता है, इसलिए येलो सब्सटेंस को ज़रूर निकालें। मैंने सभी पत्तियों को 10-15 मिनट ऐसे ही खड़ा करके रख दिया था, धो लिया है, पोंछ लिया है। अब इसके एजेस अलग करेंगे, हम इसके ऊपर की स्किन को अलग नहीं करेंगे। Aloevera के स्किन में भी बहुत सारे विटामिन और मिनरल होते हैं जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इस तरह से पत्तियों को साफ कर लिया। दोस्तों, बाज़ार में भी तरह-तरह के Aloevera जेल के आपको प्रोडक्ट मिलते होंगे, बहुत सी कंपनियों के Aloevera जेल आते हैं, परंतु मैं हमेशा एक ही सलाह दूंगी, यदि बालों की सच में केयर करना चाहते हैं आप लोग, सुंदर बाल की चाहत रखते हैं, तो फ्रेश पत्ती में से ही जेल निकालें, फ्रेश Aloevera पत्ती का ही इस्तेमाल करें। इतना बढ़िया ये मेडिसिनल प्लांट है दोस्तों, और सभी तरह के बालों को सूट करता है, सभी तरह के एज ग्रुप वालों को भी सूट करता है, चाहे छोटे हों चाहे बड़े हों चाहे ज़्यादा उम्र के व्यक्ति हों। आजकल तो हम सबकी चाहत होती, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, कि बाल हमारे सुंदर हों, घने हों, गंजापन ना आने पाए। केयर करके देखें, केमिकल वाली चीज़ों से जितना बच सकते हैं उतना बचें केमिकल वाले चीज़ों का ही इस्तेमाल करने के कारण ही हेयर फॉल की समस्या बढ़ने लगी है। उम्र से पहले बाल सफ़ेद होने लगे हैं। पहले तो आपने देखा होगा एक उम्र होती थी तभी बाल सफ़ेद होते थे, परंतु आजकल तो छोटे बच्चे जो कम उम्र के भी हैं, यंग एज के भी जो लोग हैं, उनमें भी गंजेपन की समस्या आने लगी है। केमिकल वाली चीज़ों से बचें, फ्रेश पत्ती का, फ्रेश जेल का इस्तेमाल करें। बाज़ार में भी जो Aloevera जेल आता है दोस्तों, कैसे इतने लंबे समय तक के अच्छा रहता है। प्रिजर्वेटिव, केमिकल, खुशबू, कलर, ये सब चीज़ें रहती हैं जो कि बालों को नुकसान पहुंचाती हैं। नर्सरी से पौधा ज़रूर लाएं, चालीस रुपए में, पचास रुपए में इसका पौधा आता है। इतनी तेज़ी से ये पौधा फैलता है, आपने देखा ना, छोटे से गमले में पच्चीस तीस पत्तियां लगी हैं Aloevera की मेरे यहाँ। और देखिए किस तरह से मैं इसे काट रही हूँ, छोटे छोटे टुकड़ों में काटना है, सिर्फ एजेस अलग करना है, स्किन को अलग नहीं करना है। Aloevera में भरपूर मात्रा में vitamin B one, B two, vitamin B twelve, vitamin C होता है, विटामिन ई होता है। ये हमारे बालों के अलावा हमारे स्किन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है, चेहरे पर लगाएंगे ना उम्र का पता नहीं चलेगा। कोई क्रीम ना लगाएं, सिर्फ फ्रेश पत्ती को थोड़ी देर आप अपने चेहरे पर रगड़ लें, रब कर लें, मालिश कर लें। उसी तरह से बालों पर ही सिर्फ Aloevera जेल लगा कर तो देखें आप, आप देखेंगे कि वाकई में हमारा हेयर फॉल रुक गया है, बाल हमारे लंबे होना शुरू हो गए हैं, बालों में सफ़ेदी जाने लगी और कालापन आना स्टार्ट हो गया है, न्यू हेयर ग्रोथ होगी। कभी भी Aloevera को पीसते समय आपको ऐसा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, इसमें खुद में इतना ज़्यादा वाटर कंटेंट होता है कि अलग से पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छा ब्लेंड कर लें, जितना अच्छा ब्लेंड करेंगे ना आपको छानना कम पड़ेगा, मोटा-मोटा पीसेंगे तो बहुत देर तक छानना पड़ेगा। ये देखिए, अब आप देख सकते हैं नेचुरल Aloevera जेल जो निकला है दोस्तों, ये हमारे बालों को हाइड्रेट करेगा, बालों को कंडीशन करेगा। किसी ना किसी रूप में Aloevera का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए आप, आपको अपने बालों के लिए। इस तरह से Aloevera का टॉनिक लगाएं, Aloevera का तेल लगाएं, Aloevera का आप यहाँ पर हेयर मास्क भी लगा सकते हैं। ज़रूर इस्तेमाल करें, बालों को सिल्की शाइनी और मजबूत बनाता है Aloevera. आप कह सकते हैं बालों के लिए बेस्ट होता है दोस्तों। प्राकृतिक तरीके से हमारे बालों को पोषण देता है। बालों को पोषण मिलना बहुत ज़रूरी है। हम सोचते हैं अरे हमने बालों पर तेल लगा लिया, हो गया हमारा काम। बिल्कुल नहीं दोस्तों, केवल तेल की मालिश से हमारे बालों को उतने पोषण नहीं मिलते, पोषक तत्व नहीं मिलते दोस्तों, जो कि इस फ्रेश Aloevera जेल से मिलेंगे। आप खुद देखकर अंदाज लगा लीजिए, इसमें ना हमने कोई कलर डाला है, ना कोई खुशबू ऐड की है, ना कोई प्रिजर्वेटिव, ना कोई केमिकल। जो प्राकृतिक तरीके से बनाया है मैंने, नेचुरल तरीके से इस हर्बल रेमेडी को आपके लिए तैयार किया है, आपको इसका बहुत बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। किसी बॉटल में स्टोर करें, हमारे पास भी रोज़ रोज़ टाइम नहीं होता है कि हम Aloevera की पत्ती काटें, धोएं, पिसें, छानें, इतनी लंबी प्रोसेस। तो दो कांच की शीशी ली है, जितना आ जाए तो आप इसे फ्रीज़ में रखें दोस्तों, नहीं तो बिना फ्रीज़ के ख़राब हो जाएगा, क्योंकि कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है। बाज़ार का Aloevera जेल क्यों महीनों तक अच्छा रहता है? प्रिजर्वेटिव, केमिकल।
तो यहाँ पर मैंने बॉटल भर लिया है, स्टोर कर लिया, बाकी फ्रीज में रखूँगी, जो थोड़ा बचे उसे आप अलग कटोरी में निकाल लें जब आपको लगाना। अगर फ्रीज से रखे रखे ठंडा हो जाता है, सप्ताह में तीन बार इस हेयर टॉनिक को अपने बालों पर ज़रूर लगाएं। बालों की एक दवाई है दोस्तों। जब भी इस टॉनिक को लगाएं, फ्रीज में से बॉटल को दो तीन घंटे पहले निकाल दें और जितना आपको यूज़ करना है कटोरी में निकालें और उसे धूप में रख दें। थोड़ी गर्माहट आ जाए, ठंड का मौसम है, फ्रीज का ठंडा ठंडा लगाएंगे ना तो आपका सिर पकड़ लेगा, सिर दुखेगा, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। थोड़ा सा गर्म कर लें, धूप में रख दें। तो अभी तो मैंने ताज़ा बनाया है इसलिए मुझे धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है। अब आप चाहे ब्रश की मदद से, फिंगर टिप्स की मदद से, चम्मच की मदद से इस टॉनिक को बालों पर ले जाएं। ये देखिए मैंने यहाँ पर ड्रॉपर लिया है, आप लोगों के पास भी ड्रॉपर होगा, किसी भी बॉटल का, ये किसी दवाई का बॉटल था। ये देखिए आपको लगाने का सही तरीका बता रही हूँ। आपको मेन है आपकी बालों के इस तरह से बालों की जड़ों पर डालना है। हल्के हाथों से मसाज, रगड़ना नहीं है। जितना ज़्यादा आप रगड़ेंगे ना आपके बाल उतने कमज़ोर होंगे जड़ से, क्योंकि जब बाल हमारे गीले हो जाते हैं तो उनकी जड़ें और ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं और बहुत जल्दी बाल टूट जाता है। इस बात का ध्यान रखें। थोड़ा थोड़ा टॉनिक को लेते जाना है, पार्टीशन करते जाएं, जड़ में, पूरे जड़ में लगाएं, रात भर लगा कर रखें। जैसे आप लोग तेल लगाते हैं ना, वैसे लगा कर रखें। सुबह हेयर वॉश कर सकते हैं, आपकी मर्जी है तो आप शैम्पू करें, नहीं है तो सादे पानी से भी हेयर वॉश कर सकते हैं। खूब ज़्यादा शैम्पू का इस्तेमाल ना करें, बहुत से केमिकल होते हैं, इसी से ही हेयर फॉल होता है। ज़रूरत है तो करें, कभी-कभी अरीठा शिकाकाई के पाउडर से भी हेयर वॉश ज़रूर करें, हर्बल शैम्पू का इस्तेमाल करें। पानी ज़्यादा पिएं, एक आंवला डेली खाएं, बाल आपके खूबसूरत होंगे। और बाल ही तो हमारी खूबसूरती में चार चांद लगाते हैं, इसलिए बालों का खूबसूरत होना बहुत ज़रूरी है। तो बस आपको मैंने एप्लीकेशन बता दिया है, बालों की जड़ों पर लगाएं। आप चाहें तो सुबह के समय, चाहें तो बालों की लंबाई पर भी आप इसे लगा सकते हैं। रात भर रखना चाह रहे हैं तो केवल जड़ों पर लगाएं ताकि रात भर रहे। मेरी बेटी भी इसी तरह से इस टॉनिक को समय समय पर लगाती, जब भी उसे हेयर वॉश करना होता है। रात को तेल की जगह इसे लगाती। आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें तेल भी मिक्स कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। Tips Theatre चैनल को।